यदि आप लॉ पढ़ना चाहते हैं तो कहीं और क्यों जाना, हमारे ऐप को डाउनलोड करें और लॉ पढ़ें। नमस्ते सीतावत्सले। Punjab and Haryana high court में हरियाणा सरकार का एक ऑफिशियल लैंग्वेज अमेंडमेंट 2020 चैलेंज हुआ और ऑफिशियल लैंग्वेज अमेंडमेंट 2020 है क्या पहले वो जानते हैं, फिर देश की विडंबना देखते हैं कि 70 साल की स्वतंत्रता के बाद भी भारत में किस प्रकार से अपनी अपनी ओन भाषाओं को हम अडॉप्ट नहीं कर सकते। चैलेंज क्या हुआ है, अमेंडमेंट क्या किया और क्यों ऐसा हुआ। हम सब जानते हैं कि हरियाणा की जो अपनी भाषा है, हरियाणा, दिल्ली, पंजाब, पंजाब में हम कह सकते हैं कि पंजाबी चलती है लेकिन वहाँ हिंदी भी चलती है, और हिमाचल प्रदेश, ये चार स्टेट ऐसे स्टेट हैं जहाँ की भाषा बेसिकली हिंदी है। अगर हम पंजाब को निकाल भी दें तो भी हरियाणा, हिमाचल और दिल्ली की भाषा हिंदी है, बेसिकली हिंदी है यहाँ की लैंग्वेज। यहाँ पर अगर कोई केस आता है कोर्ट के अंदर तो वो भी हिंदी में ही आता है, जो नरेट करता है वो सब हिंदी में करता है। अगर कोई क्रिमिनल केस यहाँ पर आता है और उसके स्टेटमेंट आते हैं तो वो सब हिंदी में आते हैं, उसका गवाहियां आती हैं वो सब हिंदी में आती हैं। लेकिन साहब यहाँ कोर्ट की ऑफिशियल लैंग्वेज इंग्लिश है, यानी कि बताने वाला अपना बयान हिंदी में दिल देगा, हिंदी का बयान को इंग्लिश में ट्रांसलेट किया जाएगा, ट्रांसलेट करके उसको लिखा जाएगा। अब यहां पर रहने वाले जो लोग हैं और यहां पर जो जजेस का सिलेक्शन होगा उसकी ऑफिशियल लैंग्वेज भी इंग्लिश ही है। यानी कि जजेस का एग्जामिनेशन, चूंकि मैं जुडिशरी पढ़ाता हूं इसलिए ये हरियाणा की तो एक बड़ी भारी समस्या है। हरियाणा का बच्चा हमारे पास आता है और वो कहता है कि sir my language is Hindi but the official language for the examination is English. तो हमको उनको कहना पड़ता है कि तुम्हें इंग्लिश भले ही कम आती हो लेकिन फिर भी आपको इंग्लिश बैच में ही पढ़ना पड़ेगा, हिंदी बैच में आपको नहीं पढ़ना। वो कहता है कि साहब हमें हिंदी इंग्लिश की प्रॉब्लम है तो हमें इंग्लिश कम आती है। अब इंग्लिश के लेक्चर में जब हम पढ़ाते हैं तो हिंदी बोलते नहीं हैं, तो उसको वो चीज़ अंडरस्टैंडिंग नहीं होती, वो प्रिपरेशन नहीं कर पाता। और हिंदी के बैच में अगर वो बैठता है तो उसमें हिंदी बोलते हैं, तो फिर वो इंग्लिश में पेपर कैसे देगा। हरियाणा में खासतौर से वहाँ के बच्चे बच्चियों की बड़ी भारी समस्या आती है और एडवोकेट जो बनना चाहते हैं, जो लीगल फील्ड में जाना चाहते हैं हरियाणा में, वो नहीं जा पाते। क्यों? क्योंकि ऑफिशियल लैंग्वेज इंग्लिश। तो इन बच्चों के सोल्यूशन के लिए मैं जो निकालता हूँ वो एक तीसरा बैच चलाता हूँ जो हिंदी इंग्लिश मिक्स होता है, जो खास तौर से हिमाचल प्रदेश के बच्चों के लिए, जो खास तौर से दिल्ली में हिंदी भाषी बच्चों के लिए, जो खास तौर से हरियाणा में हिंदी भाषी बच्चों के लिए, या जो पंजाब में बच्चे रहते हैं जिनको इंग्लिश में जिनका हाथ बहुत तंग है लेकिन पेपर अंग्रेजी में होता है, इसलिए अपने को एक अलग से बैच पढ़ाना पड़ता है जिसमें हिंदी और इंग्लिश बोथ पढ़ाने पड़ते हैं। ऑनलाइन भी हम हिंदी इंग्लिश बोथ करके चलाते हैं। उसमें हिंदी वाला बच्चा अगर प्योर हिंदी वाला बैठना चाहता है और कहता है मैं कुछ इंग्लिश भी साथ में सीखना चाहता हूँ, तो उसको भी बिठाते हैं।
लेकिन फिर भी कॉम्पिटेबिलिटी नहीं बन पाती हिंदी और इंग्लिश मिक्स में। ये बड़ी भारी समस्या बच्चों के सामने आती है। हरियाणा सरकार ने अभी पीछे ऑफिशियल लैंग्वेज अमेंडमेंट 2020 पास करके ये कहा कि कोर्ट्स की ऑफिशियल लैंग्वेज हिंदी होगी। जो कि हिंदी भाषी प्रदेश है तो वहाँ की लैंग्वेज कौन सी होगी, वहाँ के केसेस काहे में आएंगे, वहाँ की प्रॉपर्टियां लोग कैसे डिस्क्राइब करेंगे, वहाँ गवाहियाँ किस किस लैंग्वेज में देंगे, तो वो तो सब हिंदी में ही देंगे। फिर वो एक मशक्कत करते घूमे, इसलिए वहाँ की जो लिटिगेशंस हैं, वहाँ का जो लीगल असिस्टेंस है वो महंगी भी हो जाती है, क्योंकि ट्रांसलेशन करना पड़ता है, टाइम भी बहुत कंज्यूमिंग हो जाता है। और जो वहाँ का व्यक्ति, सामान्य व्यक्ति अगर जज बनना चाहता है जिसकी भाषा हिंदी है, तो वो नहीं बन सकता क्योंकि वहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज इंग्लिश है। तो हिंद मुझे मैं मुझे ये समझ नहीं आता कि दिल्ली जो है वो कौन से इंग्लिस्तान में है, हरियाणा कौन से इंग्लिस्तान में है, हिमाचल कौन से इंग्लिस्तान में है, या पंजाब कौन से इंग्लिस्तान में। इन राज्यों में इंग्लिश में पेपर होना, इन राज्यों में अंग्रेजी में अंग, अंग्रेजी जिसको नहीं आती होगी वो जज नहीं बन सकता, वो लीगल सिस्टम अडॉप्ट नहीं कर सकता, वो वहाँ पर अच्छे से प्रैक्टिस नहीं कर सकता, कोर्ट के किसी भी कार्रवाई में वो उसका जो सिलेक्शन है वो नहीं आ सकता। ये बात कुछ हजम होते नहीं बनती थी। सरकार ने इनिशिएट किया, लेकिन सरकार को इनिशिएट करते समय सरकार ने इनिशिएट तो किया है, ये तो अच्छी बात है, लेकिन सरकार बाकी चीज़ों को भूल गई। बाकी चीज़ें भूल क्या गई कि हरियाणा में चलने वाले सभी लॉ कॉलेजेस में पढ़ाई इंग्लिश में होती है, दिल्ली में चलने वाले सभी लॉ कॉलेजेस की पढ़ाई इंग्लिश में होती है। वहाँ के जुडिशियल अफसर्स जो जिसको मैं PCS-J कहता हूँ या जुडिशियल ऑफिसर्स कहते हैं, या जुडिशरी का जो अधिकारी जाता है चयन होकर, वो इंग्लिश में ही एग्जाम देता है, उसकी लैंग्वेज इंग्लिश ही होती है, वो इंग्लिश मैन ही वहां पर बुलाते हैं। क्या एग्जामिनेशन को अंग्रेजी से हिंदी में नहीं होना चाहिए, जैसे बाकी स्टेटों में, हिंदी भाषी स्टेटों में होता है, <coughs> राजस्थान में होता है, मध्य प्रदेश में होता है, UTTER PRADESH में होता है, झारखंड में होता है, छत्तीसगढ़ में होता है, बिहार में होता है, उत्तराखंड में होता है, ये सब जगह हिंदी इनकी लैंग्वेज है। उत्तर भारत में तो भाई हिंदी ही लैंग्वेज है। इन हिंदी जहां पर लैंग्वेज है वहां पर भी हमारे देश की विडंबना ये थी कि UTTER PRADESH में 2006 तक उर्दू में उर्दू का एक पेपर होता था। हिंदुस्तान आज़ाद उन्नीस सौ सैंतालीस में हो गया, हिंदुस्तान में UTTER PRADESH बिहार के मुसलमान पाकिस्तान चले गए, लेकिन साहब हमारे यहाँ एक कंपलसरी पेपर उर्दू का होता था जो 2006 में ख़त्म किया गया और उसको ऑप्शनल रखा गया। अब क्या है कि UTTER PRADESH में आप हिंदी या इंग्लिश दोनों में से, UTTER PRADESH बिहार, इन जिन राज, सात राज्यों का मैंने बात की है, इन सात राज्यों में आपको जो भाषा लैंग्वेज, जो लैंग्वेज आपको चूज करनी, हिंदी या इंग्लिश, उनमें से चूज कर सकते हैं। अब सवाल वहां पर यह आता है कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट मोस्टली इंग्लिश में ही जजमेंट देते हैं, उनकी ऑफिशियल लैंग्वेज इंग्लिश है। वो दस साल के लिए शुरू में रखी गई थी, बाद में ये हुआ कि समय के साथ परिवर्तन हो जाएगा, वो नहीं हो पाया किसी कारणवश। उसका कारण था कि भारत में कोई एक भाषा ऐसी नहीं हम सेलेक्ट कर पाए भारत की जो पूरे देश में लागू हो जाती। उसका कारण भी हमारे यहाँ विरोधाभास, हिंदी अगर लागू करेंगे तो तमिलियन कहेंगे कि हमारी भी लागू करो, तमिल अगर आप सेंट्रल लैंग्वेज बना देंगे तो कन्नड़ कहेंगे हमारी सेंट्रल लैंग्वेज बनाओ, और ये इस तरह के घिसा पिटी चलने लगती है। इसलिए इंग्लिश सर्वमान्य थी, उन्होंने हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में इंग्लिश ही जारी की, तो जजमेंट्स इंग्लिश में होते हैं। अब वो साइटेशन हमको कोर्ट में देने होते हैं, वो इंग्लिश में होते हैं। तो इन सात राज्यों ने क्या किया कि एक इंग्लिश का कंपलसरी पेपर, जो लीगल इंग्लिश होती है, लीगल लैंग्वेज का पेपर होता है, वो इंग्लिश एक्चुअली नहीं होती, वो लीगल लैंग्वेज होता है। लीगल की जो मैक्सिम्स हैं, लीगल की जो भाषा है, वो देखने में अंग्रेजी की तरह लगती है, लेकिन वो इंग्लिश एक्चुअली नहीं होती। कोई इंग्लिश का टीचर उस पेपर को नहीं पढ़ा सकता, इंग्लिश का टीचर केवल उसको ग्रामर सिखा सकता है। वो मैक्सिम्स हैं, वो लीगल टर्म्स हैं, लीगल टर्म्स वो इंग्लिश देखने में इंग्लिश लगते हैं, लेकिन उसमें लैटिन शामिल हैं, उसमें फ्रेंच शामिल होते हैं, उसमें विश्व के बहुत सारे शब्द उसमें शामिल होते हैं। वो लैंग्वेज का एक पेपर वो ले लेते हैं इंग्लिश लैंग्वेज के नाम से, और वो जान लेते हैं कि भाई ये व्यक्ति जजमेंट पढ़ने में सब सक्षम है, अब ये हिंदी में सब कुछ कर सकता है, क्योंकि राज्य में पूरा काम हिंदी में ही होता है। गवाह हिंदी में आते हैं, केस हिंदी में आता है, वकील हिंदी में प्लीडिंग करते हैं, सब कुछ हिंदी में हो सकता है। इनके हाई कोर्टों में भी पिटीशन जो जाती है वहां ट्रांसलेशन होकर जो हाई कोर्ट तक पहुंच गया वहां हिंदी का इंग्लिश ट्रांसलेशन साथ में लगते हैं। ओनली सुप्रीम कोर्ट में भी जो आता है वहां पर भी हम उसका हिंदी का इंग्लिश में एक ट्रांसलेशन लगा देते हैं। लेकिन इन चार राज्यों में जो मूलतः हिंदी के प्रदेश हैं, इन चार राज्यों में आपने जुडिशियल ऑफिसर्स के अपॉइंटमेंट की भाषा हिंदी क्यों नहीं चुनी? वहां कोर्ट में काम करने वाले कर्मचारियों की भाषा ऑफिशियली हिंदी क्यों नहीं चुनी? इन लॉ कॉलेजेस में जो भाषाएं हैं वो हिंदी में आप उसको डिग्री क्यों नहीं दे रहे? आप उसको लैंग्वेज चूज करने के लिए छोड़ दीजिए कि वो हिंदी चाहे तो हिंदी में पढ़े, इंग्लिश में चाहे तो इंग्लिश में पढ़े। मोस्टली लोग इंग्लिश में पढ़ेंगे जो लीगल में अपना करियर देखते हैं। लेकिन भैया जो एवरेज स्टूडेंट है जिसने जन्म से अंग्रेजी नहीं पढ़ी है, वो इंग्लिश में कभी इसका मतलब वो स्वप्न ही नहीं देख सकता कि वो जुडिशरी में जा सकता है या न्याय की फील्ड में किसी को वो न्याय दिलवा सकता है, न्याय की फील्ड में काम कर सकता है। Punjab and Haryana high court में किसी ने चैलेंज कर दिया और ये कहा कि भाई हम तो इंग्लिश में ही पढ़ के आए हैं, हमारे यहाँ जुडिशियल अफसर भी सब अंग्रेजी में काम करते हैं, तो आप और सब अंग्रेजी के लोग हैं, आप बताइए कि जब हमने हिंदी पढ़ी ही नहीं है तो हम हिंदी में कैसे कोर्ट में काम करेंगे? और आपने तो official language amendment, Haryana official language amendment 2020 pass करके कह दिया कि कोर्ट की भाषा हिंदी होगी, तो जुडिशियल एग्जाम की भाषा हिंदी क्यों नहीं होगी? लॉ कॉलेजेस में पढ़ाई की भाषा हिंदी क्यों नहीं होगी? ऑप्शनल दीजिए। मुझे लगता है कि ये एक बड़ा इशू है। हिंदी भाषा अभियान जो देश में हमारे चलता है उसकी सफलता है कि वो सरकार, हरियाणा सरकार को कन्विंस करके उसने ये काम किया, लेकिन मुझे लगता है ये काम बाकी है। जिन जिन भी प्रदेशों में वहाँ की लोकल लैंग्वेज में जुडिशियल का एग्जाम नहीं होता है वहाँ करवाने की आवश्यकता है। इंग्लिश आप सेंट्रल पॉइंट में रखिए, और नहीं तो आप तीन भाषाएं रख सकते हैं। अगर हिंदी को भी, इंग्लिश को हिंदी से रिप्लेस करना चाहते हैं, कोई एक भाषा से रिप्लेस करना चाहते हैं, तो आप तीन ऑप्शन दे दीजिए, english, Hindi या तमिल, तेलुगु, मलयालम, जो भी आपको देना है, पंजाबी।
और जजेस को आने दीजिए, फील्ड खोलिए। बहुत इंटेलिजेंट लोग हिंदी के हैं जो पढ़े हुए हैं, लेकिन उनके पास अवसर नहीं है। मुझे लगता है कि हमारे इस वक्तव्य को सरकारें ध्यान देंगी और आगे भविष्य में कुछ ऐसी प्लानिंग बनाएंगी जिससे कि देश में जो वहाँ की जिस भी स्टेट का जो लोकल लैंग्वेज है वो लोकल लैंग्वेज में एग्ज़ाम कंडक्ट करवाए जा, जा सकें और वहाँ की प्रोसीडिंग लोकल लैंग्वेज में हो सके। धन्यवाद।
इस पूरी ऑर्गेनाइजेशन को चलाने के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन से हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे कि लॉ स्टूडेंट्स को, लॉयर्स को और आम आदमी जो लॉ जानना चाहता है वो पेड प्लस फ्री क्लासेस का लाभ ले सकता है।